नमस्ते, राधे राधे, गुड मॉर्निंग हमारी प्यारी यूट्यूब फैमिली को। और आज दिन है संडे और शाम का टाइम है बे। और आज जब मैं काम कर रही थी, जब मैंने फ्रिज खोला खाना बनाते समय, तो मैंने देखा कि मलाई काफ़ी इकट्ठी हो गई है हमारी। तो आज हम मलाई से आपको एक ही मलाई से तीन चीज़ें बनाना सिखाएंगे। मक्खन निकालना नए तरीके से, बहुत ही स्मार्ट तरीके से, जो कि मिनटों में निकल आएगा, और उसी मलाई से दही बनाना और उसी मलाई से मिठाई बनाना। तो चलिए शुरू करते हैं। और हम नई तरीके से बिल्कुल मक्खन को निकालेंगे, ना मथनी का यूज़ करेंगे ना ही मिक्सी का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे देखिए सारी मलाई हमने एक बड़े बर्तन में पलट ली है और हमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। तो ये मलाई ठंडी मलाई है, फ्रिज की निकली हुई है, फ्रीजर की नहीं है, फ्रिज की है। तो मैंने मलाई को पलट लिया और बस एक गिलास लिया है और गिलास की जो तली है वो थोड़ी चकली होना चाहिए, एकदम फ्लैट होना चाहिए। तो उससे बस हम इस तरीके से इसको मलेंगे। पाँच से दस मिनट हमें मलनी पड़ेगी और हमारा मक्खन जो है आ जाएगा। तो बस इस तरीके से हमें फटाफट से मलना है इसको। तो आम के आम गुठलियों के दाम, वो वाला हिसाब आज हम करेंगे। मक्खन भी निकाल लेंगे और दही भी बना लेंगे और प्लस घी भी बना लेंगे और मिठाई भी बना लेंगे। तो मक्खन और घी तो एक ही बात हो गई, तो मैं यहाँ पे चार नहीं तीन ही बोलूँगी कि मलाई से तीन काम करेंगे, है ना। और हो सकता है कल मंडे को मैं बाहर चली जाऊँ, तो तीन चार वीडियो हमारी शेड्यूल में है तो वो आप तक पहुँचेंगी और उस पीरियड में शायद मैं वीडियो नहीं बना पाऊँगी। तीन चार दिन जो भी बाहर रहूँगी मैं उस पीरियड में वीडियो नहीं बना पाऊँगी। और शेड्यूल में पड़ी हुई हैं कई वीडियो, तो वो आपके पास पहुँचेंगी। और ये मुझे नहीं पता कब जाएगी आपके पास। संडे है आज, संडे को मैं बना रही हूँ इसको, लेकिन ये आपके पास ट्यूसडे को जाए, वेडनेसडे को जाए या थर्सडे को जाए, कब जाएगी नहीं पता। तो यहाँ पे देखिए बस दस मिनट के करीब हुए थे मलते हुए और हमारा जो मक्खन है बहुत अच्छी तरीके से आ गया है। तो अब हम इस मक्खन को निकाल लेंगे इस तरीके से दबाते हुए, निचोड़ते हुए, और पानी में डालते जाएंगे, जिससे जो भी थोड़ी बहुत इसमें छाछ और होगी ना वो पानी में धुल जाएगी और एकदम हमारा फ्रेश मक्खन हो जाएगा। तो इस तरीके से सारा मक्खन हम निकाल लेंगे।
और बहुत ही जल्दी निकलने वाला मक्खन होता है ये, और प्लस जैसे हम पानी वगैरह नहीं डालते हैं ना तो एकदम से जो इसका जो दूध बचता है ना, ये भी एकदम बढ़िया और फ्रेश होता है। और बस हाँ, मलाई आपकी ख़राब नहीं होनी चाहिए, यानी कि उसमें कोई जैसे स्मेल वगैरह नहीं होनी चाहिए। तो अब ये जो दूध निकला था ना, इसका मैं क्या करूँगी, इसमें जावन लगा दूँगी और ये दही बन जाएगा हमारा फर्स्ट क्लास। अब चलिए कढ़ाई रखते हैं गैस पे और मक्खन का बनाते हैं घी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आगे बनाने वाली हूँ मैं मिठाई, बहुत अच्छी मिठाई, बहुत टेस्टी मिठाई जो आपको मार्केट में मिलेगी कम से कम नहीं पाँच सौ रुपये किलो में। ठीक है, तो देखिए ढेर सारा मक्खन निकला है मेरा। तो इस मक्खन को हम शुरुआत में तो आप थोड़ा सा गैस को हाई रख सकते हैं, लेकिन फिर मीडियम फ्लेम पे ही आपको इस तरीके से चलाते हुए इसको गर्म करना है जिससे लगे नहीं। और ये जो लोटा वाला है इसमें हम चावल लगा देंगे और इसका हमारा फर्स्ट क्लास दही बनेगा। तो चलिए इधर हमारा जो दही है, सॉरी घी है, इस स्टेज पे आ चुका है। अभी थोड़ा सा इसे हमें और पकाना है। बहुत ज़्यादा जो इसमें ये जो वेस्ट मटेरियल होता है इसको हमें बहुत ज़्यादा काला नहीं करना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, क्योंकि हमें इसे मिठाई बनानी है। तो देखिए ये ब्राउन हुआ है, थोड़ा सा हल्का हल्का ब्राउन हुआ है। वैसे ही मैंने गैस को बंद कर दिया क्योंकि अभी कढ़ाई हमारी बहुत गर्म है, धीरे धीरे और डार्क हो जाएगा ये। अब ये देखिए ये ऐसा हो गया है और ठंडा होने पर हम इसको छान लेंगे। तो देखिए ये है प्लास्टिक का डिब्बा। अगर मैं प्लास्टिक के डिब्बे में छानती हूँ तो ये पिघल जाएगा, अभी बहुत ठंडा नहीं हुआ है। तो मैं पहले इसको एक भगोनी में छान ले रही हूँ, एक बर्तन में, उसके बाद उस डिब्बे में पलट दूंगी जब ठंडा हो जाएगा। वैसे घी को कांच के बर्तन में या चीनी मिट्टी के बर्तन में या फिर मिट्टी के मटके आते हैं उनमें रखना चाहिए। तो मैं भी चीनी मिट्टी के ही जार में रखती हूँ, लेकिन वो खाली नहीं था। प्लस उसे साफ भी करना है, जैसे जब खर्च हो जाता है ना घी तो फिर उसको साफ करके ही हम दूसरा घी भरते हैं। तो तब तक मैं इसको दूसरे डिब्बे में कर लूँगी। तो घी हमारा छन गया है और वापस से हमने जो इसका जो ये होता है ना, इसको हम मैयर बोलते हैं हमारे यहाँ। फिर से हमने कढ़ाई में पलट दिया और एक गिलास इसमें दूध डाल दिया और इसमें थोड़ी सी फ्रेश मलाई हम डालेंगे। फ्रेश मलाई हो तो ही डालना है, इसमें मलाई को रखा हुआ बिल्कुल भी नहीं डालना है, ना दो दिन का ना चार दिन का। इसमें ताज़ी मलाई डालनी है थोड़ी सी, अगर है तो डाल दीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं है। आप मिल्क पाउडर है तो मिल्क पाउडर डाल दीजिए, वो भी नहीं है तो केवल दूध डालिए। और इसको धीरे धीरे जैसे खोआ बनाते हैं ना मावा, उस तरीके से चलाते हुए इसको गाढ़ा करिए।
तो ये देखिए धीरे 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 इतना गाढ़ा ये हो चुका है और अभी हमें इसको और गाढ़ा करना है। उसके बाद हमने कुछ इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिए हैं और इलायची ऐड कर दी है। केवल मैंने बादाम क्रश करके किए हैं, आप और भी ड्राई फ्रूट्स कर सकते हो, जो भी आपको पसंद हो, काजू और चिरौंजी, नारियल। उसके बाद मैंने सौ ग्राम के समथिंग इसमें बूरा ऐड कर दिया है, आप चीनी भी कर सकते हो, गुड़ भी कर सकते हो। और फिर हम इसको चलाएँगे और टाइट करेंगे उसको थोड़ा सा। तो वो हमारा उधर हो रहा था, तब तक हमने इसको घी को इसमें पलट दिया और हमारा डिब्बा पूरा फुल भर गया और हमारा घी बच भी गया। काफ़ी घी निकला, लेकिन मलाई भी हमारी काफ़ी दिन की हो गई थी, पंद्रह दिन की हो गई थी। लेकिन अभी सर्दी का मौसम है और प्लस फ्रिज में रखी थी तो हमारी मलाई एकदम से बढ़िया है। तो यहाँ पे देखिए ये गाढ़ा होता जाएगा, गाढ़ा होता जाएगा। अगर आपको इसकी बर्फ़ी जैसे पीस बनाना है तो फिर ज़्यादा ही गाढ़ा कर लीजिए थोड़ा सा और प्लस चीनी ऐड करिएगा, बुरा मत करिएगा। मैं आज इसके लड्डू बनाऊंगी। तो अब इस स्टेज पे मैं इसको हटा दूंगी, गैस बंद कर दूंगी और इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए थोड़ा सा ही छोड़ूंगी, ज़्यादा नहीं, नहीं तो फिर जम जाएगा। तो और प्लस हमें जल्दी भी है थोड़ा, क्योंकि मुझे खाना बनाना है शाम का टाइम है, तो मुझे रात का खाना भी बनाना है, तो मैं सोच रही हूँ इस काम को जल्दी से फटाफट से निपटा दूँ। तो ये हमारा बन गया घी और ये अब हम इसके बनाएंगे लड्डू। और ये अभी पूरी तरह से ठंडा <laughs> नहीं हुआ है, लेकिन मुझे थोड़ा सा जल्दी है, काम निपटाना है, क्योंकि सुबह जाना है ना, तो उसकी भी तैयारी करनी है। तो इस तरीके से हम लड्डू बना लेंगे। अभी ये थोड़े से लड्डू सॉफ्ट हैं क्योंकि अभी ये गर्म है और इसमें घी है काफ़ी मात्रा में, तो अभी ये थोड़ा सा सॉफ्ट है। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा ना तो एकदम से लड्डू हमारे टाइट हो जाएंगे और बढ़िया मिठाई, बहुत टेस्टी लड्डू बनते हैं, आप बना के ज़रूर देखिएगा। देखिए कितना घी है जो एक साइड में मैंने कढ़ाई को उचका लिया है, तो देखो घी आ रहा है, तो इस वजह से अभी ये सॉफ्ट है। जैसे ये ठंडा होगा वैसे ही घी हमारा जमेगा तो ये टाइट हो जाएंगे। और उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। आम के आम गुठलियों के दाम, एक चीज़ से तीन चीज़ को हमने बनाया। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.